बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह, और मैं भी बस ठीक हूँ। और गाइस आज मैं बना रही हूँ आलू के कटलेट्स। मैंने लिए हैं दो किलो आलू, जो मैंने अच्छे से धो के बॉयल करने के लिए रख दिए हैं। और साथ ही मैंने लिया था आधा किलो चिकन, वो भी मैंने बॉयल करने के लिए रख दिया था। दोनों हो चुके हैं बॉयल। और मैंने आलू के जो छिलके उतार के उन्हें कढ़ाई में डाल के अच्छे से मैश कर लिया है। और साथ ही जो चिकन है उसके मैं कर लेती हूँ रेशे से, छोटे छोटे से। आलू में बहुत ही ज़बरदस्त लगते हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं, इनका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और कोई ज़्यादा स्पाइसेस मैंने यूज़ नहीं किए, बस दो तीन चीज़ें ही हैं जो मैं इसमें डालूँगी। और काफ़ी आसान सी रेसिपी है और झटपट सी और बहुत ही मज़े की बनने वाली। और जो हमारे आलू हैं वो मज़ीद मैं उनको सेट कर लेती हूँ। और मैंने लिया है नमक, चाइनीज़ नमक और काली मिर्च, टोटल तीन चीज़ें ही मैं इसमें ऐड करूँगी। और बिस्मिल्लाह सबसे पहले मैं डालूँगी इसमें नमक। नमक हमने कम ही डालना है क्योंकि मैं इसमें चाइनीज़ नमक भी डालूँगी। और इसके बाद मैं डाल देती हूँ थोड़ी सी पिसी हुई काली मिर्च का पाउडर। और उसके साथ मैं डालूँगी दो बड़े चम्मच चाइनीज़ नमक के। और इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। मैं चाइनीज़ बॉल भी ही बना रही हूँ तो इसलिए मैं जो चाइनीज़ नमक है ज़्यादा यूज़ करूँगी। और इसके साथ साथ मैं इसको कर लेती हूँ अच्छे से मिक्स, ताकि जो इसकी नमक और काली मिर्च अच्छे से मिक्स हो जाए। और दोपहर का टाइम है और गांव में हम बहुत इंजॉय कर रहे हैं, बहुत ही मज़ा आ रहा है। और सोचा कि कोई अच्छी सी चीज़ बनाएं और आपके साथ भी मैं शेयर करूं। और जो इसकी थोड़ी सी गुठलियाँ हैं वो भी मज़ीद मैंने इनको सेट कर लिया है। और इसमें डाल दिया है जो चिकन जो हमने रेशी किया था वो इसमें डाल के मैं अच्छे से कर लेती हूँ मिक्स। अगर आप चाहें तो इसमें आप सब्ज़ी भी यूज़ कर सकते हैं, डाल सकते हैं, लेकिन मुझे सिंपल ही पसंद थे तो मैंने सिंपल ही बनाए हैं। और मुझे थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर कम लगा तो इसमें मैं और डाल देती हूँ। नमक मैंने चेक कर लिया है, वो सेट है।
और इसको कर लेते हैं मिक्स। और जो हमारा चिकन और नमक वगैरह है, तमाम चीज़ें हो चुकी हैं मिक्स। और अब हम चलते हैं अपने चूल्हे पे इनको फ्राई करने के लिए। और मैंने कढ़ाई ली है, उसमें डाल दिया है मैंने आधा किलो घी, थोड़ा सा मैंने रख दिया है। ऑयल मैंने ज़्यादा यूज़ इसलिए किया है कि मैं इसको डीप फ्राई करूँगी। अगर आप हल्का घी इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप घी कम भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब मैं इनकी बना देती हूँ शेप। और ये देखिए मुझे बॉल बहुत अच्छे लगते हैं तो मैंने गोल शेप ही रखी है। और इसके साथ ही लिया है मैंने दो अदद अंडे, इनको भी मैं फेंट देती हूँ। और इंशाअल्लाह उम्मीद है बहुत ही अच्छे बनेंगे। और हमारा जो ऑयल है वो गर्म हो रहा है। जैसे ही ऑयल फुल गर्म होगा तो हम जो अपने ये पोटैटो चिकन बॉल्स हैं उनमें फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए माशाअल्लाह बहुत ही प्यारी शेप आ चुकी है और मैं इनको अंडे में डिप कर लेती हूँ। और इनको मैं डाल देती हूँ कढ़ाई में। घी जो हमारा फुल गर्म हो चुका है। और दोपहर का टाइम है, ठंड भी है और धूप भी है और हम सब बहुत इंजॉय कर रहे हैं। और साथ ही हमारे चाय भी तैयार हो रही है ताकि जो हमारे स्नैक्स हैं हम चाय के साथ इंजॉय करें। और माशाअल्लाह बहुत ही अच्छा कलर आ रहा है, लाइट सा ब्राउन सा। और जैसे इनका कलर डार्क होगा तो मैं इन्हें निकाल लूँगी।
और चमचा काफ़ी आराम से हिलाना है ताकि हमारे जो चिकन बॉल्स हैं टूटे नहीं। आलू जो होते हैं बहुत ही सॉफ्ट होते हैं और काफ़ी एहतियात से इनको हिलाना है। और माशाल्लाह जो हमारे चिकन बॉल्स हैं वो हो चुके हैं तैयार और उनको मैंने प्लेट में निकाल लिया है। और मैंने लिया है दो चम्मच बेसन का और उसमें जो मैंने कटलस बनाए हैं, दो से चार जो कटलस हैं मैं उनको ट्राई कर लेती हूँ। सबकी फरमाइश थी कि बेसन वाले भी हों तो मैंने बेसन वाले भी साथ ही बनाए हैं। इनका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। आप दो से तीन चम्मच ले लें बेसन, उसमें थोड़ा सा पानी डाल दें और पतला सा उसका मिक्सर बना के और कटलस भी लगा के हम इसको भी फ्राई कर लेते हैं। और माशाल्लाह ये भी बहुत ही मज़े के बनते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये भी। और ये देखिए माशाल्लाह ज़बरदस्त ये भी हमारे कटलस हो चुके हैं तैयार। और इसको भी मैं निकाल लेती हूँ। और अब हम इसको इनको इंजॉय करेंगे चटनी या रायते के साथ। तो मैंने लिया है एक गट्ठी पुदीना, एक गट्ठी मैंने लिया था हरा धनिया और तीन से चार अदद मैंने लिए हरी मिर्चें। और मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा नमक और अच्छे से इसको कूट लेना है। और ये चटनी जो है बहुत ही मज़े की लगती है और काफ़ी हेल्दी होती है और मैदे के लिए भी बहुत ही अच्छी होती है। तो मैंने सोचा कि हम ये चटनी बनाएंगे, केचप भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो देसी माहौल है तो यहाँ देसी चीज़ें ही अच्छी लगेंगी। तो मैंने बनाई है पुदीने की चटनी जो बहुत टेस्टी है। और इसको अच्छे से कूट लूँगी। जैसे ही ये अच्छे से पिस जाएंगी तो इसमें मैं डालूँगी एक कटोरी दही की। और ये देखिए माशाल्लाह ये अच्छे से पिस चुकी है। और इसको हिला के अब मैं इसमें डाल दूँगी एक कटोरी दही। और ज़बरदस्त कलर आप देख रहे हैं, ये देखें गाइस बहुत ही ज़बरदस्त कलर है और टेस्ट भी बहुत अच्छा है। और ये काफ़ी हेल्दी होती है और बहुत ही मज़े की होती है। और उम्मीद है आपको ये छोटा सा आसान सा व्लॉग अच्छा लगा होगा। दुआ में याद रखा करें। और इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी रेसिपी आपके लिए लेकर आऊँगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।